प्रयाग राज मुठी गंज थाना क्षेतर में भोर में उस समय इलाके अफरा तफरी मच गई, जब एक विशाल टिंबर हाउस में भीशन आग लग गई। आग की लपेटे इतनी तेज थी कि अगल बगल के लोग लोगों को अपना घर खाली करना पड़ा। सूचना पर पहुँची फायर ब्रिगेड की लगभग एक दरजन गाडियां भोर से ही इस बड़े टिंबर हाउस में लगी आग को बुझाने में लगे हैं, लेकिन अभी तक आग पर काबू नहीं पाया जा सके हैं, आग किन कारणों से लगी, अभी इसका पता नहीं चल पाय भारत टिंबर हाउस में इसके पहले भी आग लग चुकी है, जिसमें लाखो करोड़ों का नुकसान हुआ था, गनीमत की बात ये है कि इन समय गाड़ों की नजर PDDDDH गई और इन लोगों ने सोर मचाना सुरू कर दिया, जिससे अगल बगल के लोग अपना मकान खाली करके बाहर आगये में, फायर ब्रिगेड की लगभग एक दरजन गाड़ियां आग बुझाने में लगी है और कई घंटों से चल रहा है, रेस्क्यू कार्य जारी है, प्रदीपकी के वर्ष पुरानी टिंबर की बढड़ धी दुकान और गोदाम है, जहां दो गार्डों की ड्य दो लोगों की मौत गई थी, इन पूरी घटना से पूरे इलाके को सील कर दिया गया है। को खाली किया, घर खाली करके बाहर गए और तब रात से डाई तीन बजे से अभी तग आग वैसे ही चल रही है, आग को निरंतर बुझाया भी जा रहा है, काफी हद तक काबू पा लिया गया है, लेकिन अभी आग लगी हुई है, अगल बगल में ये मेरा घर है और इसके अजरस्ट बगल में लकडी की एक दुकान और है, कुछ दिन पहले तो सामने घटना हुई थी वो, घर से घर के सामने ही है वो, मेरा नाम प्रशान्त दुब्रेर कि पच्पर मेंट पर हम लोग कंट्रोल रूम से सुचना मिले कि भारत टिंबर इस्टोर ठाना मुठ्थी गंज अंतरगत आग लगी हुई है, सुचना क्या था हम लोग दो फाय टेंडर लेके यहां पर आए, और यहां आकर देखें कि आग बहुत बिकराल रूप पकड़ पर दस फाय टंडर अगनिसमनकार में लगाए और जो है अगनिसमनकार कर रहा है जो फिर बगल के दिवाल से तोड़ के भी हम लोग आग बुझा रहे हैं और पाज घंटा लगए अभी एक गंटे का समय और लगेगा अगनिसमन कार करने में दस वाहन मंगाए और उनके द् अगनिसमनकार किया जा रहा है कितने लीटर पानी अब तक लगए अब तक लगए जो है लग चुगा और अभी जो है पचास हजार लीटर लगने की और उमीद है मैं डाक्टर राजी कुमार पांड़े सीफो कमिस्टेट प्रियाग राज अबड़ा अबड़ा आग्जार अबड़ा ओड़ा यप्रियाग आगए अबड़ाए भी ओड़ा राज़ा राज़ाबादोगर अबड़ादों